हेलो, मैं तेल अवीव Israel से बात कर रहा हूँ। मैं यहाँ GOD TV का रीजनल डायरेक्टर हूँ और मैं टिकून इंटरनेशनल का सीईओ भी हूँ। ये भी यहाँ Israel में ही है। आज मैं बात करना चाहूँगा, ये खास विषय परमेश्वर ने मेरे हृदय में डाला है और वो है कोरोना वायरस। मैं आपको प्रोत्साहित करना चाहता हूँ, वो भी परमेश्वर के वचन से हम हमेशा सुनना चाहते हैं कि परमेश्वर क्या कहना चाहता है, उसके भविष्यवाणी के वचन क्या हैं। आप हमेशा समझ सकते हैं कि परमेश्वर क्या कहना चाहता है उसके वचन में उसकी प्रतिज्ञाओं के बारे में पढ़कर। तो उस सुबह मैं प्रार्थना कर रहा था और परमेश्वर से पूछ रहा था विशेष रूप से इस वायरस के बारे में। अब मैं भविष्यद्वक्ता तो नहीं हूँ, ना ही नबी के रूप में जाना जाता हूँ, पर मुझे महसूस हुआ परमेश्वर कुछ कहना चाहता है और उसने कहा तैयार रहो। और जब उसने कहा तैयार रहो तो मैं बिल्कुल समझ गया वो क्या कहना चाहता है। अजीजों, ये कोई आखिरी महामारी नहीं है। Bible में यूं लिखा है कि अंत के दिनों में भूई डोल होंगे, अकाल पड़ेंगे, महामारी होगी। हम जानते हैं प्रकाशित वाक्य में स्पष्ट लिखा है त्रासदी और विनाश होगा, और हमें विश्वासी होने के नाते तैयार रहना है। हम भयभीत या भयग्रस्त नहीं हो सकते। उत्तरी Israel में एक स्थान है, उसका नाम है बानियास। कई टूरिस्ट वहां आते हैं। वो नर्क का द्वार है। यीशु अपने चेलों को वहां ले गया था। वहीं उसने चेलों से पूछा था कि तुम मुझे क्या कहते हो। वो उन्हें ऐसे क्षेत्र में ले गया जिसे नर्क का द्वार कहते हैं, ताकि उन पर जाहिर कर सके कि नर्क की कैसी भी ताकत उस पर जय नहीं पा सकती। तो चाहे कैसे भी वायरस की बात क्यों ना हो, हमें कभी भी भयभीत नहीं होना है। क्या आप भी डरते हुए अपना जीवन जी रहे हैं? क्योंकि मसीहा यीशु में ऐसा जीवन का आत्मा है जो पाप की या मृत्यु या वायरस की आत्मा से ताकतवर है। एक मशहूर कहानी है जॉन जी लेक के बारे में। तकरीबन सौ साल पहले वो अफ्रीका में थे। ये बुबानिक प्लेग के समय की बात है। वो उस समय मुर्दों को दफना रहे थे। उनके दोस्त भी उनके साथ थे और कोई ये काम बिल्कुल करना नहीं चाहता था। उनसे पूछा गया उन्हें वायरस का असर क्यों नहीं हुआ, तो उनका जवाब था मेरे अंदर जीवन का आत्मा है। और उन्होंने उन्हें जीवन के आत्मा के बारे में बताया जो मसीह यीशु में मिलता है। तो वो एक प्रयोगशाला में गए और उन्होंने, मैं आपको नहीं कह रहा कि आप भी ऐसा ही करें, पर वो परमेश्वर की सामर्थ्य को दिखाना चाहते थे। उन्होंने कहा इस वायरस को मेरे हाथ पर रख दो। उन्होंने वायरस उनके हाथ में रखा और माइक्रोस्कोप से देखने लगे। उन्होंने देखा कि तुरंत ही वायरस उनके हाथ में मर गया और उन्होंने कहा यही है जीवन का आत्मा मसीह यीशु में। वही जीवन का आत्मा आपके अंदर और मेरे अंदर भी है। इसलिए परमेश्वर कहता है बस तैयार रहो। आप कैसे तैयार होंगे? जब आप उसके वचन के अनुसार जिएंगे, उसके वचन को जानेंगे, और जब आप उसके वायदों पर विश्वास करेंगे और उसके वायदों को अपने जीवन में लागू करेंगे।
जब आप सुबह उठेंगे और कहेंगे, प्रभु आज चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए, मैं तुझ में जीवित रहूंगा। वचन में लिखा है, परमेश्वर हमारे अन्न जल को आशीष देगा और हमारे बीच में से रोग दूर करेगा। दोस्तों, संसार में सब कुछ मुश्किल होता जाएगा। वचन में यही लिखा है। यीशु के लौटने से पहले इस पृथ्वी पर बड़े सताव का समय होगा। वचन में लिखा है, भयभीत करने वाला समय होगा, लोगों का प्रेम खत्म हो जाएगा। मत्ती चौबीस अध्याय उसके शायद नौवें या दसवें वचन में, जी दस वचन में यहाँ स्पष्ट रूप से यीशु कहता है, बहुत सारे ठोकर खाएंगे, एक दूसरे से बैर रखेंगे, पर वो ठोकर क्यों खाएंगे? मान लिया आपने पूरा जीवन विश्वासी जीवन जिया है और कोई कहे कि आपको कोई कष्ट नहीं मिलेगा, आप कभी विपत्तियों को नहीं देखेंगे, आप तो आसानी से विपत्ति के समय से पहले ही उठा लिए जाएंगे यीशु मसीह के साथ। अब मैं उठा लिए जाने के बारे में कोई बहस नहीं करना चाहूंगा, मैं तो बहुत उत्साहित होऊंगा अगर यीशु मसीह के आने के सात साल पहले ही उठा लिया जाऊं। वचन कहता है हम क्षण भर में पलक झपकते ही बदल जाएंगे, अंतिम तुरही के फूकते ही। मेरा ये प्रतीति करना मुश्किल है कि अंतिम तुरही यीशु के आने के सात साल पहले ही फूक जाएगी। ये अजीब बात लगती है और मुझे बहुत सहानुभूति है। मैं किसी विवाद में पड़ना नहीं चाहता, पर मुझे सहानुभूति है और उन लोगों को लेकर मैं चिंतित भी हूं जो इस पृथ्वी पर सताव को देखते हुए या झेलते हुए ठोकर खाएंगे। हमारा काम नहीं कि हम यहाँ से कूच करने के लिए उतावले हो जाएं। हमारा काम है यीशु का सुसमाचार सुनाना और परमेश्वर के वायदों पर अटल खड़े रहना। हम कभी भी भयग्रस्त नहीं होंगे। मैं फिर से उसी उत्तरी दिशा के बानियास पर आऊंगा। तो ये नाम बानियास प्राचीन काल में पानियास था, जो एक यूनानी देवता पैन पर आधारित था। ये यूनानी देवता पैन आधा मनुष्य आधा बकरी के रूप में था और जब वो दोपहर की नींद के बाद जागता था, ये महज एक कहानी है, तो जैसा लोग कहते हैं पैन देवता जागने के बाद डरावने रूप से चिंघाड़ता था और सब पैनिक हो जाते थे। पैनिक यानी डर जाते थे। तो पैनिक यानी डर उसके नाम में था। डर एक दुष्टात्मा है। अगर आप वायरस के बारे में सुनते हैं और आपके दिल में डर आ जाता है तो वो परमेश्वर की ओर से नहीं, पर अगर आप विश्वास में मजबूत होते हैं और आपके अंदर से आवाज आती है, मन कहता है कि नहीं, यीशु मसीह के नाम से, यीशु के नाम से ये वायरस मेरा कुछ नहीं कर पाएगा। हाँ, जरूर सावधानियां बरतें, मूर्ख ना बने। बेशक वचन कहता है अगर किसी विश्वासी को सांप काट ले तो उस पर असर नहीं होगा। इसका अर्थ ये नहीं कि आप सांप के बिल में हाथ डाल लें। मेरे मित्र, हमें विश्वास में जीवन जीना है। क्या आपका विश्वास जीवित है या आप डरे हुए हैं? क्या आप भयग्रस्त हैं? मैं नहीं हूं। यीशु के नाम में खुदा का शुक्र है, Israel में केवल दस वायरस के केस हैं और वो लोग अभी इलाज के बाद ठीक हो चुके हैं। अगर आप पूरे विश्व में संख्या को देखें तो लोग इतना अधिक डरे हुए हैं, उन्हें इतना डरने की जरूरत नहीं है जैसे वो डर रहे हैं। चाहे हालात और बुरे हो जाएं, चाहे और डर का माहौल हो जाए या ये बुबैनिक प्लेग जैसा हो जाए।
हमें विश्वासी होने के नाते याद रखना है, हमारे अंदर परमेश्वर की सामर्थ्य है, चंगाई हमारे अंदर है, हमारे अंदर जीवता पवित्र आत्मा वास करता है, रहता है। हम किसी बात से डर नहीं सकते। तो इस भविष्यवाणी भरे संदेश का प्रथम बिंदु है, परमेश्वर कहता है तैयार रहो, चाहे आपके रास्ते में कुछ भी आ जाए। पवित्र आत्मा में बने रहने को तैयार रहो, निर्भय होकर जीवन जीने को तैयार रहो और डरो मत। और अब दूसरा बिंदु है, एशर इंट्रेटर, जो मेरे सहकर्मी और प्रिय मित्र हैं, इन्होंने तेल अवीव में हमारी जनसभा से यूं कहा। उन्होंने इस वायरस के बारे में महत्वपूर्ण बात बताई कि इस वायरस पर जीत पाने के लिए, जो मुख्य रूप से चीन में है, हाल ही में कल तक अस्सी हजार में से सतहत्तर हजार मामले चीन में पाए गए हैं। उन्होंने कहा इसका कारण बहुत स्पष्ट है कि चीनी सरकार को चाहिए कि परमेश्वर के लोगों को आराधना करने दे। उन्होंने इसे निर्गमन के साथ जोड़ा। आपको याद होगा जब वहां फिरौन को मूसा ने कहा, उसने शुरुआत में नहीं कहा कि मेरे लोगों को जाने दे, उसने बाद में कहा कि इजरायलियों को रिहा करे ताकि वो आराधना करने जाएं, उन्हें आराधना करने दे। और फिरौन कठोर हो गया, उसने उन्हें जाने नहीं दिया कि वो आराधना करे और परमेश्वर नाखुश हुआ। जब सरकारें या राजनेता परमेश्वर के लोगों को आराधना नहीं करने देती तो दंड आता है। आप जानते होंगे चार लोगों से अधिक का कोई भी चर्च चीन में असंवैधानिक है। इसलिए ही चीन की अधिकतर कलीसियाएं भूमिगत कलीसियाएं हैं, क्योंकि सरकार उन पर कठोरता करती है। चीन को अपने छुटकारे के लिए चाहिए कि परमेश्वर के लोगों को आराधना करने दें। और ये भी दिलचस्प है कि पिछले कुछ दिनों में हमें मालूम हुआ है कि वो दूसरा देश जो बुरी तरह से इस वायरस से ग्रस्त हुआ है वो है ईरान। मुझे ज्ञात हुआ है कि उनका एक वरिष्ठ सलाहकार जो सीधा आयातुल्लाह का सलाहकार है, वो भी कोरोना का शिकार हुआ है। खबर है वो बच नहीं पाए कोरोना वायरस से। ईरान, परमेश्वर के लोगों को आराधना करने दो। इस महामारी से तभी बच सकते हैं कि आप परमेश्वर के लोगों को आराधना करने दो। तो जब फिरौन ने बात को नहीं समझा, महामारी के बाद महामारी आती गई और आखिरकार उसकी पूरी सेना का विनाश हो गया और परमेश्वर के लोग मिस्र से निकल गए। मित्रों, मैं इन दो बातों के द्वारा आपको प्रोत्साहित करना चाहूंगा। पहली बात है, तैयार रहें। यही प्रभु हमसे कहता है, ये अभी करने वाला शब्द है। चाहे कुछ भी अड़चन आए, आप तैयार रहो। आप और पवित्र आत्मा के बीच किसी भी तरह की अड़चन नहीं आ सकती। मुझे अपने एक राजनेता नेफ्ताली बेनेट की याद आ रही है जो चीन से बोल रहे थे। चीन का डेलीगेशन यहाँ पर था, तो उन्होंने मजाक में यूं कहा, हम छोटा देश हैं, वो एक बहुत बड़ा देश है, पर उन्होंने कहा हम दोनों के बीच में एक अरब से भी ज्यादा लोग हैं।
क्या आप समझे? ठीक उसी तरह मैं और पवित्र आत्मा है, हमारे बीच में कुछ नहीं हो सकता। बेशक वो मुझसे कई गुना बड़ा है, मैं उसके बिना कुछ नहीं कर सकता। पर अगर हम एक साथ मिल जाएं तो हम सब कुछ कर सकते हैं। हम परमेश्वर की प्रतिज्ञाओं और वायदों में बढ़ सकते हैं। और कठोर देशों को चाहिए कि वो परमेश्वर के लोगों को आराधना करने दें। इससे दंड दूर होगा, शांति बहाली होगी। दंड दूर होगा, शांति बहाली होगी चारों तरफ। दोस्तों, अंत में मैं चाहूंगा कि आप हमारे लिए प्रार्थना करें। यहाँ Israel में तीसरी बार चुनाव है, वो भी एक साल के अंदर। यहाँ सरकार नहीं बन पाई है, जबकि दो बार चुनाव हो चुके हैं। हमें आशा है इस बार हमें सही सरकार मिलेगी। दुआ करें कि Israel को आशीष मिले। अब कुछ ही देर में मैं और मेरी पत्नी यहाँ से रवाना होंगे कि हम दोनों भी सरकार के निर्माण में इजरायलियों के लिए योगदान दे सकें। पर ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि हम Israel की आत्मिक बेदारी में शामिल हों। ये सच में हमारे लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब प्रभु आपको आशीष दे। हे पिता, हम यीशुआ के नाम से इन कठोर सरकारों के लिए दुआ करते हैं कि वो परमेश्वर के लोगों को आराधना करने दें। मेरे साथ दुआ करें, आत्मा में मेरे साथ दुआ करें। पिता, हम प्रार्थना करते हैं कि ये लोग तेरी आराधना करने पाए। इन सरकारों के हृदय से बात कर। तूने अपने आत्मिक पुरुष और स्त्रियों को खड़ा किया है जो प्रेरिताई और भविष्य सूचक अभिषेक के साथ इनका सामना करेंगे और कहेंगे कि मेरे लोगों को आराधना करने दो। हालेलुया। प्रभु, मैं तमाम दर्शकों के लिए दुआ करता हूँ, हमारा हर एक दर्शक जो पूरे संसार में हमें देख रहा है, कि तू उन्हें दृढ़ करेगा कि वो भय से जकड़े नहीं जाएंगे, परंतु वो तुझे थामे रहेंगे, वो तेरे वचन को थामे रहेंगे, तेरे वायदों को थामे रहेंगे और पवित्र आत्मा में जिएंगे। ठीक है, मैं कुछ लोगों का अभिनंदन करना चाहूंगा, इसके बिना मैं देख नहीं पाता हूं, इसलिए इरा, परमेश्वर आपको आशीष दे। मैरिसा और टेरी, प्रभु आशीष दे। आमीन। और भयभीत ना हो। हालेलुया। अलीना, बैटी, पैट्रिशिया, ईना, हेली, परमेश्वर आशीष दे। ये हमेशा हमारे साथ सक्रिय रहते हैं। कितनी अजीब बात है कि बैरी दुष्टता के लिए इंटरनेट का इस्तेमाल करता है, पर इससे परमेश्वर की महिमा होती है। ठीक है, प्रभु आप सबको आशीष दे। मेरे लिए समय है कि मैं जाऊं और वोट दूं। शालोम Israel की भूमि से। Bye bye.